पत्र को चिठी या पाती या खत भी कहा जाता है एक समय ऐसा था जब एक समाचार या संदेश को एक जगह से तूसरी जगह पहुँचाने का एक मात्र माध्यम थे पत्र पत्र द्वारा हम अपने विचार को पाठक तक पहुँचा सकते हैं पत्र या चिठी लिखना एक कला है पत्र कई प्रकार के हो सकते हैं परंतो मुख्य रूप से पत्र दो प्रकार के होते हैं आपचारिक पत्र तथा अनापचारिक पत्र आपचारिक पत्र उन व्यक्तियों को लिखा जाता है जिनसे हमारा निजी या व्यक्तिकत संबंद नहीं होता जैसे के प्रार्थना पत्र, प्रधाना चार्य को लिखा जाने वाला पत्र, संपादक को पत्र, व्यापारिक पत्र आदि अनौपचारिक पत्र उन व्यक्तियों को लिखे जाते हैं जिनसे हमारा व्यक्तिकत या पारिवारिक संबंध होता है जैसे के मित्रों को लिखा जाने वाला पत्र या विवहा के लिए निमंत्रण पत्र आदि एक अच्छे पत्र में सरलता, स्पष्टता, संक्षिप्तता जैसे गुण होते हैं पत्र के प्रमुख अंग हैं स्थान और दिधी, संबोधन, शिष्टाचार, विशय, समाप्ति तथा पता आजकल कम्प्यूटरिक पत्रों का अधिक चलन है जिसे इमेल कहा जाता है कर दो, मैं 인 मैं अट्यूटieurरिक पत्र में सरलता है ओ早 खसम आजकल का भया जैसे यारे का जाना है